देश भर में आज से Congress का सदस्यता अभियान शुरू हो रहा है तो वहीं Rajasthan में प्रदेश Congress अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा, प्रभारी अजय माकन इसकी शुरुआत करेंगे। 31 मार्च 2022 तक चलने वाले इस अभियान में करीब 10 लाख नए सदस्य बनाने का लक्ष्य रखा गया है। सदस्यता अभियान को लेकर पिछले दिनों दिल्ली में सोनिया गांधी की अध्यक्षता में प्रदेश अध्यक्ष और प्रदेश प्रभारियों की बैठक हुई थी। इस बैठक में सोनिया गांधी की ओर से पार्टी नेताओं को युवा, किसान और महिलाओं को अधिक से अधिक जोड़ने के निर्देश दिए गए थे। आपको बता दें कि Congress इस अभियान में पारंपरिक तौर तरीकों के साथ पहली बार डिजिटल तरीके से मेंबरशिप देने जा रही है। Congress पार्टी के इस अभियान को लेकर प्रदेश की सभी दो विधानसभा सीटों में पांच पांच हजार सदस्य बनाने का टारगेट दिया गया है। Congress पार्टी के सदस्य बनने के लिए नागरिकों को पार्टी की 10 शर्तों का भी पालन करना होगा। इनमें मादक पेय और नशीले पदार्थों से दूर रहना और खादी पहनाने का भी नियम है।
बोल बोल बोल।